Hi friends, good morning. Good morning everyone. मैं PAL B Basnayat Tiens international और इंटरनेशनल डायमंड्स नेटवर्क सिस्टम की तरफ से आज के इस प्रोग्राम में स्वागत करता हूं। Welcome. Specially जिन्होंने ये प्रोग्राम पहली बार अटेंड किया है, हमारे गेस्ट, आपका तहे दिल से स्वागत है दोस्तों, मोस्ट welcome. और जितने भी हमारे बिजनेस पार्टनर हैं जो इस बिजनेस को शिद्दत के साथ कर रहे हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि हमारे नए दोस्तों ने देखा आज का ये प्रोग्राम, टियांस इंटरनेशनल एक कंपनी है जिसने पूरी दुनिया में पिछले 26 साल में 190 देशों और रीजन्स के अंदर 4 करोड़ परिवार के साथ बहुत बड़ा एक कॉर्पोरेट खड़ा किया है, एक ग्लोबल ब्रांड बन गया है आज टियांस। पूरी दुनिया में बहुत इज्जत की नज़र से देखा जाता है टियांस को, because, because इस कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो सोसाइटी के लिए, समाज के लिए, देश के लिए, दुनिया के लिए बेहतरीन है, हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे हेल्थ के लिए, क्योंकि हेल्थ is wealth. दुनिया में नंबर वन दौलत अगर है वो है हमारा सेहत, और हम लोग हेल्थ के बिजनेस में हैं। और अच्छी बात यह दोस्तों, एवरग्रीन इंडस्ट्री। तो आपने सुना टियांस के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में और प्लान के बारे में। एक वो सिस्टम जिसमें 10 लाख, 20 लाख या 40-50 लाख रुपए नहीं, सिर्फ 10, 20, 50 हज़ार रुपए का सामान परचेज करके, शॉपिंग करके, अपनी हेल्थ को बेटर करने के लिए और साथ में लोगों को रिकमेंड करके आप अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। तो जो भी आपके सपने हैं दोस्तों, जो भी आपकी ख्वाहिशें हैं, उनको कैसे पूरा करना है उसके लिए एक रास्ता चाहिए। वो रास्ता आपको यहाँ मिला है। एक टारगेट चाहिए, जो गोल होने चाहिए इंसान की ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए, वो यहाँ जनरेट होते हैं या पैदा होते हैं। यहाँ आपका मकसद तैयार होता है। क्योंकि इस इंडस्ट्री में आने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरे कोई सपने नहीं थे। बिल्कुल एक आम, एक ऑर्डिनरी लाइफ थी, बिल्कुल आम ज़िंदगी हम जी रहे थे और दूर दूर तक भी कोई सपने नहीं थे। बट जैसे ही इस इंडस्ट्री में हम आए, इस इंडस्ट्री के बारे में पता चला तो दोस्तों तो धीरे धीरे सपने बनने शुरू हुए और सपने बड़े होते चले गए, अचीवमेंट बड़ी होती चली गई। तो the magic of big thinking, the magic of big dreams, वो घटनाएं घटी। एक ऑर्डिनरी लाइफ से धीरे धीरे लाइफ चेंज होती चली गई। वो लाइफ जिसके कभी हमने सपने भी नहीं देखे थे, कल्पना भी नहीं की थी, वो सपने यहाँ से पूरे हुए। जो सोच भी नहीं सकते थे, कितना सोच से भी ज़्यादा उम्मीद से भी ज़्यादा। तो ये सब कुछ पॉसिबल हुआ because of इस इंडस्ट्री की वजह से। इस इंडस्ट्री की वो पावर है। यहाँ पर आम आदमी अगर शिद्दत के साथ दिल से मेहनत करे, टारगेट बना के काम करे, तो वो शख्स कुछ भी कर सकता है। तो यही चीज़ें प्रैक्टिकल मेरी ज़िंदगी में हुई। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि शुरुआत कैसे हुई थी और पिछले 18 साल, लगभग 2003 से मैं इस बिज़नेस में हूँ, 18 साल कंप्लीट हो चुके हैं मुझे। आज लाखों लोगों को मैं इंस्पायर कर चुका हूँ इस बिज़नेस के लिए, एजुकेट कर चुका हूँ, ट्रेंड कर चुका हूँ, और ये सिलसिला आज भी जारी है। और उसी कड़ी में मैं आपके बीच में आज भी हूँ। और जैसे आप देख रहे हैं 51 फॉरेन टूर्स अभी तक हो चुके हैं। सक्सेसफुल नेटवर्क मार्केटर के रूप में आज हिंदुस्तान में एक पहचान बन गई, एक शानदार इनकम और एक बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ से अर्निंग्स और कैरियर और मान सम्मान जो मिला है उसकी मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी दोस्तों। तो ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसने हम जैसे आम लोगों की ज़िंदगी को बदला है। तो ये इंडस्ट्री आपकी ज़िंदगी को भी बदल सकती है। बस शर्त एक ही है कि आपको दोस्तों विश्वास करना पड़ेगा खुद पर और विश्वास करना पड़ेगा सिस्टम पर, और आपको अपना टारगेट बनाना पड़ेगा, आपको अपना लक्ष्य रखना पड़ेगा कि क्या क्या अचीव करना है ज़िंदगी में, क्योंकि यहाँ पे पॉसिबल है। और जैसे कि आज का हमारा टॉपिक भी है, आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो यही है कि आपने डिसीजन ले लिया है, ज़िंदगी बदलनी है, अब ज़िंदगी आम ज़िंदगी नहीं रहेगी, खास बनानी है, कुछ करके दिखाना है ज़िंदगी में। अगर इस मकसद के साथ अगर आप इस बिजनेस में आ गए हैं तो आपको आज अपने आप को उस सांचे में ढालना पड़ेगा जिसमें सक्सेस है, जिसमें कामयाबी है, जिस प्रोसेस को अपना के, जिस सिस्टम को फॉलो करके आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। क्योंकि आज तक आप सभी ने अपने अपने हिसाब से किया होगा, मैंने भी अपने अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे काम किए और सब कुछ करने के बाद देखा दोस्तों, जितना भी दिमाग लगाया था ना, उस दिमाग से सिर्फ ज़िंदगी कट रही थी, हैंड टू माउथ ज़िंदगी थी। लेकिन जिस दिन हमने इस सिस्टम को अपनाया, इस इंडस्ट्री को अपनाया और इस सिस्टम में कैसे काम करना है उस सिस्टम को फॉलो किया, तो दोस्तों चमत्कार शुरू हो गया। हम वही थे लेकिन सिस्टम में पावर थी। इसलिए हम बोलते हैं दोस्तों, जो यहाँ पर लीडर्स हैं, कामयाब लीडर्स हैं, वो जो आपको बोलते हैं कैसे सोचना है, कैसे बोलना है, कैसे करना है, अगर आपने उनको हंड्रेड परसेंट फॉलो किया तो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आएंगे, हंड्रेड परसेंट। क्योंकि ये सिस्टम की पावर है। हमारे में दम होता तो हम पहले भी चमत्कार कर लेते, हम में दम नहीं था दोस्तों, दम था सिस्टम के अंदर। तो सिस्टम की ताकत है। आज एक 26 साल पुराना इंटरनेशनल ब्रांड टियांस इंटरनेशनल और IDNet system, international diamonds network system, जिसमें हमारा मानना है वी ऑल आर डायमंड्स हम सभी लोग डायमंड हैं। हमारे अंदर कुछ कमियाँ हैं, उसको तराशना है। और जैसे कि डायमंड में भी, उस पत्थर में भी कमियाँ होती है, जब उसको तराशते हैं तो उसकी वैल्यू बन जाती है और फिर वो डायमंड बन जाता है। तो डायमंड भी एक पत्थर होता है और हम सब लोग भी एक पत्थर की तरह ही हैं कि हमें इस इंडस्ट्री के बारे में पता नहीं था कैसे करना, क्या करना, क्या सोचना है, क्या बोलना है, कैसे करना है। बट हमने अपने सीनियर को सुनते गए, जो वो बोलते चले गए, उन चीज़ों को फॉलो किया दोस्तों। तो वही चीज़, वही मैजिक जिसकी वजह से आज पूरी दुनिया में, दुनिया भर में लाखों करोड़ों लोग अपनी ज़िंदगी में हेल्थ अच्छी कर रहे हैं, वेल्थ अच्छी कर रहे हैं, पूरी दुनिया का सैर कर रहे हैं, पूरी दुनिया घूमने का मौका मिल रहा है, शानदार लाइफस्टाइल। और जैसे कि आपको पता चला होगा, अभी हमारा दुबई का टूर लॉन्च हो गया इस महीने में। अगले चार महीने में एक छोटा सा टारगेट है, अगर आपने वो अचीव कर लिया, अगर आपके दिमाग में है ना आज गोल सेट हो गया है क्या चार महीने में मुझे दुबई टूर क्वालिफाई करना है, this is a goal, small goal है, शॉर्ट टर्म गोल है, छोटा सा गोल अगर आपने आज डिसाइड कर लिया तो दोस्तों देखना आप दुबई में मिलेंगे हमें। और एक सामने हमारे मिशन है, अगले दो साल का हमने टारगेट बनाया है IDNet system ने कि कम से कम सौ सिटी डेवलप करेंगे, जिसमें सौ गोल्ड लाइन और सौ एंडीवर लोगों को दिलवानी है। इस मकसद के साथ, इस शिद्दत के जुनून के साथ हम लोग अब लग चुके हैं। और इस सौ गोल्ड लाइन में क्या आपका नाम है, आपने फाइनलाइज करना है। क्या आप दुबई जाने के लिए तैयार हैं या आपने डिसाइड करना है। अगर आप दुबई जाने के लिए तैयार हैं तो देखिए करना क्या है, उसके लिए कितना काम करना है, कैसे काम करना है, वो आप अपने सीनियर से पूछिए। आपके सीनियर आपको गाइड करेंगे, आपके सीनियर आपको बताएँगे। बाकी यहाँ पर माहौल है, इस माहौल के अंदर मैंने कहा हम जैसे आम आदमी का बेड़ा पार हो गया, यहाँ पर हम जैसे लाखों करोड़ों लोगों का बेड़ा पार हो गया, तो आपका क्यों नहीं होगा। और एक काम, एक काम यह है कि जिस इंडस्ट्री में इतनी शक्ति है, अब उस इंडस्ट्री के बारे में भी अगर हम सोच रहे हैं, डाउट कर रहे हैं, तो कुछ नहीं हो सकता है। इसीलिए इंडस्ट्री में बहुत दम है और इसका लोहा मान चुकी है पूरी दुनिया, पूरी धरती में। इस टाइम हिंदुस्तान पंद्रहवें नंबर पर चल रहा है इस इंडस्ट्री में, और अगले दस साल का टारगेट जो है वो टॉप फाइव कंट्री में होगा इंडिया। अगले पाँच से दस साल में हिंदुस्तान, ये गोल्डन एज है, golden age of this industry. आप एक ऐसे पीरियड में सिस्टम के साथ जुड़ रहे हैं जब पूरी दुनिया में जबरदस्त तरीके से इस इंडस्ट्री को अडॉप्ट किया जा रहा है। क्यों? आजकल हेल्दी नहीं है लोग, हेल्थ सही नहीं है लोगों की, इसलिए लोगों को हेल्थ के प्रोडक्ट की जरूरत है, नंबर वन। दूसरी बात है, लोगों को पैसे की जरूरत है, एम्प्लॉयमेंट की जरूरत है, बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, कैसे करें? इसलिए इस इंडस्ट्री की शक्ति है। और आपको क्या करना है, आपको ये चीजें अपने लोगों तक पहुंचानी है, अपने जान पहचान वालों को भी बतानी है। और जो जिंदगी में मिलता रहेगा, हर रोज लोग मिलते हैं, हर रोज लोग मिलते हैं, सबको बताना है, सबको बताना है और कैसे बताना है, वो तरीका हम लोग यहाँ सिस्टम में बताते हैं। आपके जो सीनियर हैं वो बता सकते हैं आपको, बस सिस्टम को फॉलो करना है कि किसी को अप्रोच करना है तो कैसे अप्रोच करना है, किसी को बताना है तो कैसे बताना है, किसी को दिखाना है तो कैसे दिखाना है, किसी को जोड़ना है तो कैसे दिखाना है, और किसी को आगे बढ़ाना है तो किन बातों का ध्यान रखने के लिए बोलना है। अगर हमने इन बातों को अपनी टीम को, अपने लोगों को समझा दिया तो एक दिन आपके सामने काफिला होगा। कहते ना, अकेले चले थे और काफिला बन गया। तो दोस्तों, जब जहाँ आप सच शुरू होते हैं, कहते लाइन वहीं से शुरू होती है। तो ये बात सच है कि जहाँ से आप शुरू करते हो जिंदगी में लाइन वहीं से शुरू होती है। विश्वास होना चाहिए आपको अपने ऊपर। अगर आपको खुद पे भरोसा है तो ये चमत्कार हो सकता है। तो एक ही चीज कहना चाहूंगा, इस इंडस्ट्री में जो इज्जत और जो मान और जो सम्मान मिलती है, क्या बात है, वो पैसे से नहीं खरीद सकते आप। आज तक आप जिंदगी में बड़ी मेहनत की होगी आपने, कभी ऐसा रिकॉग्निशन हुआ, कभी इतना मान सम्मान मिला आपको, इतनी इज्जत मिली? नहीं मिलती है। मैं प्रैक्टिकली देखता हूं, मैंने भी काफी साल तक काम किया, काफी साल स्ट्रगल किया, खूब मेहनत की, लेकिन कोई पूछता ही नहीं था। यहाँ पे जो इज्जत, जो मान सम्मान, रिकॉग्निशन मिलती है, अपने को प्राउड फील होता है कि हम एक अच्छी योनि मिल गई हमें। जब इस इंडस्ट्री में नहीं थे तो ऐसा लगता था पता नहीं किस लोक में आगे कैसी कट जाएगी जिंदगी, लेकिन आज लगता है कि ईश्वर ने सही जगह पे लैंडिंग करा दी है, राइट। तो दोस्तों ये सब कुछ पॉसिबल है, इस इंडस्ट्री की पावर है, इस इंडस्ट्री की ताकत है। तो जो भी नए दोस्त हैं, आए हैं, देखा है, समझा है, ज्वाइन कीजिए। ज्यादा सोचना नहीं है, क्योंकि ज्यादा सोचने वाले सोचते रह जाते हैं और करने वाले करके निकल जाते हैं आगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज के शॉर्ट प्रेजेंटेशन से आपको समझ आया होगा। और जितने भी हमारे पुराने दोस्त हैं, आप लोगों ने अभी जो कुछ प्रमोशंस आई हैं उसमें कितने लोगों को पेंडेंट दिलाने का सोचा है? मेरी बात समझना ध्यान से, याद रखना, कितने लोगों को आप पेंडेंट दिलाने वाले हो। जो हमारा पेंडेंट है, जबरदस्त हार्ट केयर प्रोडक्ट है, जो कि लगभग सिल्वर के पैकेज के ऊपर, ब्रॉन्ज नहीं, सिल्वर के पैकेज के ऊपर लगभग 300 पीवी का जब आप बिजनेस करते हैं आप, तो आपको एक पेंडेंट मिलने वाला है, जिसकी वैल्यू लगभग तेरह हजार रुपए का गिफ्ट है। तेरह हजार रुपए का गिफ्ट कितने लोगों को आप दिलवाने वाले हैं, क्या अभी तक आपने सोचा है? कितने लोगों को अप्रोच करना है इस महीने में, क्योंकि इस महीने की पॉलिसी है। इसके अलावा और भी प्रमोशंस हैं, छोटे-छोटे प्रमोशन हमारे पास में, वो हमें अपने लोगों को दिलवाने हैं। तो ये आपका गोल होना चाहिए, ये टारगेट होना चाहिए। अगर आपने गोल नहीं बनाया हुआ तो क्या होगा, टारगेट नहीं किया हुआ कि कितने लोगों को दिलवाना, तो आपका नेटवर्क नहीं बनेगा, इसका फायदा नहीं उठा पाएंगे आप, क्योंकि इतना जबरदस्त ऑफर मिला हुआ इस महीने में, इसको छोड़ना नहीं है, इसका फायदा उठाना है आपने।
तो एक तो ये है, दूसरी बात है जो सीनियर लोग हैं वो कार पॉलिसी पे काम कर रहे हैं। यहाँ पे लग्जरी कार गिफ्ट में मिलने वाली है, क्या आप उसके ऊपर काम कर रहे हैं सीनियर लीडर्स? क्योंकि जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे आगे जाके आपको कार फंड मिलना शुरू हो जाता है। क्या आप अपनी गाड़ी को लेकर सीरियस हैं? क्या उसके ऊपर काम कर रहे हैं? एकदम झटके में काम नहीं होता है। हर रोज हर रोज कुछ करते रहोगे करते रहोगे, आपका लोड कम होगा, आपका टारगेट कम होता चला जाएगा और वन फाइन डे आपको पता चलेगा आपकी गाड़ी गिफ्ट में फ्री हो गया, पैसा फ्री हो गया है, गिफ्ट मिल रहा है, फ्री गिफ्ट, राइट। तो दोस्तों कार फंड के लिए और लास्ट में जो बात आती है वो आती है यहाँ पर, वो है दोस्तों दुबई टूर की। दुबई चलना है, आपके मन में है बिल्कुल जाना है सर, दुबई तो जाना है, बट दुबई जो है वो कंफर्ट जोन में रह के नहीं जा सकते हो आप। अगर आप कंफर्ट जोन में हो, सोचो हो जाएगा आराम से कर लेंगे, नहीं, आपको हर रोज अपना टारगेट बना के चलना पड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा मीटिंग करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलो और ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस जनरेट करो ताकि जल्दी से जल्दी टारगेट पूरा हो और जो बुर्ज खलीफा है ना उसके दर्शन हो जाएंगे साक्षात। अभी तक तो आपने टीवी में या मूवी में देखा होगा, अब आपको प्रैक्टिकली उस देखने का मौका मिलेगा। इसलिए डरना नहीं है, लोगों को प्लान दिखाने से डरना नहीं है। लोग ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, मना ही तो करेंगे, नो प्रॉब्लम। और करते करते सीखना है, ये नहीं है पहले सीखेंगे फिर करेंगे, जिंदगी छोटी पड़ जाएगी। इसीलिए ये नहीं सोचना है कि सीखेंगे करेंगे, एटीट्यूड चेंज करना है, अप्रोच चेंज करनी है, माइंडसेट चेंज करना है। क्या करना है? एटीट्यूड चेंज करना है, अप्रोच चेंज करनी है और माइंडसेट चेंज करना है। लर्निंग एटीट्यूड क्या होना चाहिए? करके सीखना है, करते करते सीखना है, सीख के नहीं करना है। पानी में तैरना हो तो पानी में कूदना पड़ता है, हाथ पैर मारने पड़ते हैं, तब आता है। ये नहीं है मैं थ्योरी कर लेता हूँ पहले हवा में फिर मैं सीखूंगा, नहीं, आपको कूदना पड़ेगा। इस काम को भी आप करते करते सीख जाओगे, कोई मुश्किल नहीं है। मैं तो एक ही बात बोलता हूँ, छह सात साल आठ साल का बच्चा भी इस काम को कर सकता है। क्यों? इस काम की खासियत है, अपने ऊपर वाले से पूछो कैसे, अपनी टीम को बता दो वैसे, और बीच में कमाओ पुण्य और पैसे। पुण्य इसलिए क्योंकि हेल्थ का बिजनेस है, लोगों की हेल्थ अच्छी होगी तो आपको आशीर्वाद मिलेगा, ब्लेसिंग मिलेगी, पुण्य का काम है, और पैसे भी मिलेंगे। भाई पैसे मिलेंगे जब प्रोडक्ट लोग खरीदेंगे, खाएंगे, पिएंगे। इसीलिए ऊपर से पूछो कैसे, नीचे बता दो वैसे, और बीच में कमाओ पुण्य और पैसे। पुण्य से परलोक सुधरेगा और पैसे से लोक सुधरेगा, मतलब लोग भी सुधारने का काम है और परलोक सुधारने का भी काम है। तो दोस्तों जो कामयाबी है झक मार के आएगी जब हम इसको प्रैक्टिकल करेंगे। अगर आप कंफर्ट जोन में रह के सोचेंगे तो not possible. तो कंफर्ट जोन से हमको बाहर निकलना है। कंफर्ट जोन से बाहर निकल के ही आप जिंदगी बदल सकते हो। कंफर्ट जोन में रह के आप अपनी जिंदगी को नहीं बदल सकते हो। तो दोस्तों जैसे कि हमारा मिशन है, हम चाहते हैं कि आप सभी लोग जल्दी से जल्दी गोल्ड लाइन बने।
तो बट सिंपल सी बात है, जितने भी गोल्ड लाइन बने हैं, सबकी हालत ऐसी है, जैसे इसके कैटरपिलर की थी। मैंने लॉकडाउन में इस कैटरपिलर की और बटरफ्लाई की इतनी स्टोरी समझाई, इतनी बार स्टोरी समझाई है, यकीन करना। मतलब कहते ना, कई बार तो रात को मेरे को सोए हुए नींद में भी यही सपना सपना दिखाई देते थे, कैटरपिलर और बटरफ्लाई। तो कहते हैं, जब कैटरपिलर खत्म होता है ना, फिनिश तो एक नई चीज़ पैदा होती है, उसका नाम है बटरफ्लाई। और जब वो कैटरपिलर खत्म हो रहा होता है तो उसको ये पता नहीं होता है कि वो बटरफ्लाई बनने वाला है। जो रेंग रहा था ना, कब वो उड़ने लग जाए, किसी को नहीं पता। इसीलिए दोस्तों, अगर आपने स्ट्रगल किया, आपने मेहनत की इस कैटरपिलर की तरह, एक दिन आप बटरफ्लाई की तरह उड़ेंगे। लेकिन आप स्ट्रगल नहीं करना चाहते हो, मेहनत नहीं करना चाहते हो, सीखना नहीं चाहते हो, अपने एटीट्यूड को सही नहीं करना चाहते हो, अपने अप्रोच को सही नहीं करना चाहते हो, तो क्या होगा? बटरफ्लाई नहीं बनेंगे, ऐसे खत्म हो जाएँगे। तो इसीलिए दोस्तों, इस इंडस्ट्री में आप अपने सपने पूरे कर सकते हैं। ये पावर है इस इंडस्ट्री की और उन सपनों को पूरा करना चाहते हैं आप। जो अपने कागज़ पेन से लिखे कि नहीं लिखे हैं, वो लिखने बड़े ज़रूरी है, क्योंकि उसके फ़ायदे हैं। अगर आप रिटर्न में लिखते हैं तो क्या फ़ायदे होते हैं मैं बताऊँगा। और जैसे कि आज का मेरा सब्जेक्ट है कि पाँच पावरफुल बेनिफिट GOAL SETTING के, लक्ष्य बनाने के पाँच महत्वपूर्ण फ़ायदे। कौन कौन से फ़ायदे होते हैं अगर आप अपने लक्ष्य सेट करते हो, गोल सेट करते हो, और गोल सेट करना क्यों ज़रूरी है? तो यहाँ पर आपके लिए एक छोटी सी एक पेशकश है कि मंजिल होंगी कदमों में ऐसे सफ़र का इरादा किया है। मंजिल होंगी कदमों में ऐसे सफ़र का इरादा किया है, ना हारेंगे हौसला उम्र भर, किसी और से नहीं, खुद से यह वादा किया है। तो क्या आपने वो टारगेट, वो गोल, वो ड्रीम्स लिखे हैं और फिर अपने आप से वादा किया है इन सबको पूरा करना है? अगर इस मकसद के साथ आपने टारगेट सेट किया हुआ, अपना गोल सेट किया हुआ है, तो एक दिन वो सारी मंजिलों पे आप पहुँच चुके होंगे, वो सारी चीजें आपको हासिल हो चुकी होंगी। बट इसके लिए दोस्तों, जिंदगी में गोल बनाना इसलिए जरूरी है, टारगेट बनाना इसलिए जरूरी है, तो आप इस पिक्चर से समझ सकते हैं। अगर कोई भी टारगेट नहीं है तो सोचिए इन खेलने वालों का, इन फुटबॉलर जो पिक्चर देख रहे हैं आप, कहीं पे भी कभी गोल नहीं हो सकता, कहीं गोल पोस्ट तो नजर नहीं आ रहा है, कोई टारगेट नहीं नजर आ रहा है, तो क्या होगा दोस्तों? कोई गोल नहीं होगा। और जब जब कोई टारगेट नहीं होता जिंदगी में, जब कोई गोल नहीं होता दोस्तों, तो फिर आप उस तरफ जाएँगे भी नहीं कभी। जब टारगेट होगा तब भी आप उस तरफ जाने की सोचेंगे। जब आपके पास कोई टारगेट ही नहीं है तो आपके पास कोई मोटिवेशन नहीं होगा, कोई उत्साह नहीं होगा, कोई एनर्जी नहीं होगी।
अगर आपने गोल सेट कर दिया है तो दोस्तों क्या होगा, आपके सामने डायरेक्शन होगा, एक टारगेट होगा, एक मकसद होगा और आप उसकी पूरे करने की सोचेंगे। लेकिन जो भी टारगेट है ना दोस्तों, कोई और नहीं देगा आपको। अगर किसी ने दे भी दिया ना तो आप जिंदगी में अचीव नहीं कर पाएंगे। टारगेट तब अचीव करता है इंसान जब वो खुद, जब वो खुद करता है डिसाइड कि उसको अचीव करना है अपने टारगेट को। और उसके पीछे एक हमारे पास में एक आ, सर्वे है, या बोलें कि एक एक्सपेरिमेंट है। 1979 की बात है, अमेरिका में कॉलेज स्टूडेंट में स्टूडेंट के ग्रुप के ऊपर एक, एक सर्वे किया गया, जिसमें उस ग्रुप के 84 स्टूडेंट ऐसे थे, चौरासी प्रतिशत स्टूडेंट ऐसे थे जिनके पास कोई गोल नहीं था। मतलब 100 बच्चों पे एक एक्सपेरिमेंट हुआ जिसमें से चौरासी प्रतिशत बच्चों के पास में कोई टारगेट नहीं था, कोई गोल नहीं था। जबकि तेरह प्रतिशत स्टूडेंट ऐसे थे जिनके पास गोल तो थे बट लिखे हुए नहीं थे। क्या बनना है बोलते थे, हम ये बनना चाहते हैं, ये करना चाहते हैं, लेकिन कहीं लिखे नहीं थे। और दोस्तों सिर्फ तीन परसेंट स्टूडेंट ऐसे थे जिनके पास में रिटर्न में टारगेट था, रिटर्न में गोल था, उनको क्या बनना है, क्या करना है, क्या चाहिए रिटर्न में। दस साल बाद दोस्तों फिर एक दोबारा उनके ऊपर सर्वे होता है और दस साल बाद जब सर्वे को देखते हैं तो चौंकाने वाले रिजल्ट आते हैं सामने, क्योंकि उसी ग्रुप पर जब सर्वे हुआ तो पाया गया 84% जो स्टूडेंट थे जिनकी जिंदगी में कोई टारगेट नहीं था, कोई गोल नहीं था, वो एक ऑर्डिनरी लाइफ जी रहे थे, एक आम जिंदगी जी रहे थे। बट जो तेरह प्रतिशत स्टूडेंट जिन्होंने लिखे नहीं थे लेकिन उन्होंने गोल बनाए थे, तो उनकी जिंदगी कंपैरिजन दस गुना ज्यादा अच्छी थी उन आम लोगों से। बट सबसे ज्यादा चौंकाने वाला तथ्य यह था दोस्तों, ये जो तीन प्रतिशत लोग जिन्होंने अपने टारगेट को, अपने गोल को रिटर्न में किया था ना, कि मैं इतने दिन में इस काम को करूंगा, इतने दिन में ये काम करूंगा, इतने दिन में ये लेवल अचीव करूंगा, इतने दिन में ये लेवल अचीव करूंगा, इतने दिन में इतने एक लाख रुपए का महीना, मुझे एक लाख रुपए महीना इतने दिन में इस कंपनी से कमाना है, इस बिजनेस से कमाना है। फिर आप अपनी अपलाइन को पूछेंगे, सर ये बताओ मुझे एक लाख रुपए महीना कैसे आ सकता है, वो तरीका बता दो। फिर आपकी अपलाइन बताएगा, और जो एक लाख दो लाख रुपए कमा रहा है वही बताएगा, जिसको खुद ही नहीं पता अभी आने कैसे है, नहीं खुद ही नहीं कमा रहा, वो क्या बताएगा आपको। अपलाइन होने का मतलब ये नहीं है कि वो सक्सेसफुल है, अपलाइन कोई भी हो सकता है, लेकिन आपको किससे बात करनी चाहिए, किससे आपको अंडरस्टैंडिंग, कोऑर्डिनेशन और काउंसलिंग करनी चाहिए जो ऑलरेडी उस काम को कर रहे हैं और सक्सेस को पा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपने रिटर्न गोल किया सेट, इतने दिन में ये करना ये करना ये करना है तो यकीन करना आपकी ज़िंदगी में भी वही चमत्कारिक रिज़ल्ट आने वाले हैं जो इस सर्वे में पाया गया है। और ये पूरी दुनिया का है, पूरी दुनिया का डाटा में भी ऐसे ही है कि पूरी दुनिया में सिर्फ़ तीन परसेंट लोग ऐसे हैं धरती पे जिनके पास में अरबों नहीं, खरबों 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 रुपए हैं। हर तरीके से सक्सेसफुल लोग कितने हैं? मात्र तीन परसेंट लोग। हेल्थ वाइज, वेल्थ वाइज और भी बहुत सारी चीज़ें, सोसाइटी वाइज, रिकॉग्निशन वाइज, क्योंकि कामयाबी का मतलब सिर्फ़ पैसा नहीं है। कामयाबी का मतलब है दोस्तों health, wealth, happiness, family, society, country, इन सब चीज़ों का एक बैलेंसिंग अगर किसी ज़िंदगी में है, किसी के इंसान की ज़िंदगी में है, लीगल आदमी है, एक नंबर का काम करता है, इथिक्स के साथ काम करता है, वैल्यूज़ के काम करता है, इसका मतलब वो सक्सेसफुल है। तो आप पाँच चीज़ें बताई गई हैं और जिसके फ़ायदे देखिए। डायरेक्शन, जब आप गोल सेट करते हो आप अपने सामने कि मुझे एट स्टार बनना है, मुझे ब्रॉन्ज लाइन बनना है, मुझे गोल्ड लाइन बनना है, जब आप इस टारगेट को सेट करते हो दोस्तों, इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा हमारी ज़िंदगी में ये होता है कि हमें एक डायरेक्शन मिल जाती है, हमें बनना क्या है, जाना कहाँ है। जिन लोगों के पास गोल नहीं है वो किसी भी दिशा में आगे नहीं जा सकते हैं, उनको पता ही नहीं है करना क्या है। अगर आपके पास गोल है तो आपको पता है कि कब क्या करना है। जिस तरह हम किसी भी शहर के मैप को देखकर एक जगह से दूसरी जगह आसानी से चले जाते हैं, वैसे ही अगर हमारा गोल सेट होगा पहले से ही तो आसानी से हम उधर जा सकते हैं। हमको पता होता है कि हमें करना क्या है, क्योंकि हमारे पास डायरेक्शन है। अगर आप बहुत शानदार गाड़ी में बैठे हुए हैं और आपको यही पता नहीं चल रहा जाना कहाँ है, तो आप वो गाड़ी में कहीं नहीं जाएँगे, वहीं बैठे रहेंगे आप। लेकिन अगर आपको पता है इस गाड़ी में बैठ के मुझे वहाँ जाना है, फलानी जगह जाना है, तो वो गाड़ी आपको वहाँ ले जाएगी, क्योंकि आपको टारगेट पता है कि जाना कहाँ है गाड़ी में बैठकर। तो दोस्तों हमारा टारगेट होता है तभी हम उस काम को करते हैं। तो सबसे पहला फ़ायदा क्या होता है दोस्तों, जब हम कोई टारगेट सेट करते हैं, गोल सेट करते हैं, तो हमें एक डायरेक्शन मिलती है। हम डायरेक्शन लेस नहीं होते हैं, हम डायरेक्शन के साथ वो हो जाते हैं, लेस हो जाते हैं। डायरेक्शन के साथ में हम फुल फुलफिल हो जाते हैं। डायरेक्शन से हर तरीके से हम लोग आगे बढ़ सकते हैं जब आपके पास डायरेक्शन है। अब दूसरी बात है वेरी इंपॉर्टेंट, जब डायरेक्शन होती है ऑटोमेटिकली हैप्पीनेस होती है, खुशी होती है, एक्साइटमेंट होता है। मुझे एट स्टार बनना है, मुझे दुबई जाना है। अब सपोज़ करो आपके पास एक टारगेट मिल गया, दुबई का टूर क्वालिफाई करना चार महीने में, डायरेक्शन मिल गई, टारगेट मिल गया कि चार महीने में दुबई का टूर क्वालिफाई करना है। उसके लिए क्या करना है? उसके लिए हमको एक बिज़नेस करना है, इस बिज़नेस, इस कंपनी के साथ में इतने इतने हज़ार का बिज़नेस इधर करना है, इतने हज़ार का बिज़नेस इधर करना है, राइट। अगर आपने ये कर लिया तो क्या होगा, दुबई का टूर हो जाएगा। बारह हज़ार पीवी लेफ़्ट में, बारह हज़ार पीवी राइट में। अगर आपने ये कर लिए, आपका टूर हो गया तो आपको अपने पीवी पूरे करने हैं। लेफ़्ट की टीम में काम करना है, राइट की टीम में काम करना है, सामने तक टारगेट क्या है? दुबई जाना है, दुबई जाना है, दुबई जाना है, दुबई जाना है, दुबई जाना है। दीवार में लिखा हुआ दुबई जाना है, डायरी पे लिखा हुआ दुबई जाना है, मोबाइल में लिखा हुआ आपने दुबई जाना है, हर जगह आपने क्या लिखा हुआ है? Dubai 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 Dubai. तो क्या करोगे आप? खाते पीते सोते जागते उठते बैठते क्या चल रहा है आपका चौबीस घंटे? दुबई। तो एक्साइटमेंट होगा, दुबई जाना है, ज़िंदगी में फॉरेन टूर लेना है, फ्री में जाना है, और साथ में टीम डेवलप हो जाएगी इस बहाने, टीम डेवलप हो जाएगी, नेटवर्क बन जाएगा, और फ्यूचर के लिए एक ऐसा रोड मैप बन जाएगा जो आपके बड़े बड़े सपने हैं, जो टारगेट है, उनको पूरा करने का एक रोड मैप बन जाएगा। तो दोस्तों हम एक्साइटेड होते हैं। आपने देखा होगा जिनके पास गोल होते हैं, टारगेट होते हैं, हमेशा खुश रहते हैं, कोई टेंशन नहीं होती है उन लोगों को कि उनको क्या करना है, कैसे करना है, होगा नहीं होगा, क्या कब होगा, है ना, कोई कंफ्यूजन नहीं होता है, इस बात की टेंशन नहीं रहती है कि ये कैसे होगा, कब होगा, अब क्या होगा। इसलिए अगर हमें लाइफ में खुश और उत्साहित रहना है तो हमें अपने गोल सेट करने होंगे। ये देखिए बाई प्रोडक्ट है, जब आपने डायरेक्शन सेट किया, जब टारगेट सामने है तो बॉडी में एक्साइटमेंट है, जोश है। लोग बोलते थे, लोग आप पागल हो गए भाई साहब, तो उनको पता थोड़ी था पागल क्यों है, क्योंकि मामला दिल और दिमाग का कनेक्शन हो गया था बिजनेस में। तो दूसरा फायदा आप समझ गए टारगेट बनाने का, गोल सेट करने का। और तीसरा फायदा है दोस्तों यूज ऑफ टाइम। आपने देखा होगा कि कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो कभी दोस्तों के पास बैठे रहते हैं, जो कभी इधर उधर घूमते रहते हैं। तो कई बारी आपने देखा होगा कभी कभी कई कई दिनों तक अपने रिश्तेदारों के घर पर रहते हैं। वह यही यही वो लोग हैं जिनके पास कोई गोल नहीं है, कोई टारगेट नहीं है। हम अपना गोल सेट कर लेते हैं, तब अपने टाइम का सही यूज कर पाते हैं। इसलिए टाइम की तुलना मनी से की गई है, टाइम इज मनी. जब आपके पास पता है कि मुझे इतने टाइम में ये काम करना है, तो आपके पास टाइम नहीं मिलेगा, फिर आप उस टारगेट को पूरा करने के लिए लग जाएँगे, उस टारगेट को अचीव करने के लिए लग जाएँगे, क्योंकि आपके पास टाइम नहीं है। आपको पता है चार महीने में ये काम करना है, चार महीने आपके लिए ऐसे होंगे, आप बोलोगे एक एक पल वेस्ट नहीं करना है। अभी यहाँ प्लान दिया, यहाँ मीटिंग की, इससे मुलाकात, इसकी किसी ने ज्वाइन किया, किसी ने नहीं किया, किसी ने प्रोडक्ट खरीदे, कुल मिला के आपको पता है मुझे बारह हजार पीवी इधर करने हैं, बारह हजार पीवी इधर करने हैं। और या फिर आपका टारगेट होगा अभी ज्यादा से ज्यादा लोगों को मुझे पेंडेंट दिलवाना है, फ्री का प्रोडक्ट दिलवाना है, राइट। जो भी हमारे पास एक ऑफर आया पड़ा है उसका फायदा उठाना है, आपके दिमाग में आएगा। तो टाइम का यूटिलाइजेशन उसी टाइम में, क्योंकि चार महीने का टाइम है, डेडलाइंस हैं। जब एक फुटबॉल का मैच होता है तो पता है नब्बे मिनट का मैच है, नब्बे मिनट में ही डिसीजन आएगा, या जीतेंगे या हारेंगे या ड्रॉ होगा मैच, राइट। तो सेम चीज है कि कोई भी चीज का एक एंड होता है, टाइम फिक्स हो जाता है।
टारगेट फिक्स होता है तो हम उसको अचीव कर सकते हैं। और इससे क्या फ़ायदा होता है दोस्तों, आप ग्रोथ को देख सकते हो, अपनी ग्रोथ कितनी जाने वाली है। जितने भी लोगों ने दुबई टूर क्वालिफाई कर लिया, आपका सेवन स्टार ऑटोमेटिक हो गया। मतलब आपका सेवन स्टार ऑटोमेटिकली हो गया, आपको सेवन स्टार करना नहीं है, हो गया। उसके बाद कितना बचा? एट स्टार, एक लेवल और बचा स्टार का। सोचिए आप, अगर आप सेवन स्टार सिक्स स्टार सोचोगे तो कंफ्यूजन हो सकता है। आप सिर्फ़ दुबई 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 करो और जब दुबई क्वालिफाई होगा आप सेवन स्टार से ऊपर जा चुके होंगे, एट स्टार की तैयारी हो रही होगी आपकी। तो दोस्तों तीसरा काम होता है, जब आप टारगेट सेट करते हो तो टाइम यूज करने का आपको पता होता है, टाइम वेस्ट नहीं करना है मेरे को, है ना। आप गप्पे नहीं मार रहे होंगे दोस्तों के साथ बैठ के, टाइम पास नहीं कर रहे होंगे, मेहमानियाँ नहीं कर रहे होंगे रिश्तेदारों के पास जाके, राइट। और नंबर चौथा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, आपके अंदर एक फाइटिंग एटीट्यूड पैदा होता है। फाइटिंग एटीट्यूड, क्योंकि आपको पता है उस टारगेट को अचीव करना है तो आप उसके लिए फाइट करते हो। और यहाँ पे एक बात समझ आती है, जब निगाहें चाँद पर होती हैं तो रास्ते के पत्थर दिखाई नहीं देते हैं। जब निगाहें चाँद पर होती है तो रास्ते के पत्थर, तो जब आप सामने टारगेट पे ध्यान देते हो, छोटी मोटी प्रॉब्लम को आपको कोई दिक्कत नहीं होता है, कभी आप घबराते नहीं है, वह उनसे जूझता है, उनसे आप लड़ते हो, आगे बढ़ते हो, क्योंकि गोल को अचीव करना है आपने। और जब आप अपने गोल को अचीव करने में फेल भी हो जाता है तो दोबारा उठता है। मान लो आपने प्लान दिखाया, किसी ने ज्वाइन किया, किसी ने नहीं किया, नहीं किया तो नहीं किया, नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। 135 करोड़ लोग रहते हैं हिंदुस्तान में। 135 करोड़ लोगों में हमें दो चार चार आदमी भी ढंग के मिल गए, दो आदमी भी ढंग के मिल गए, बेड़ा पार। सोचिए आप, हर एक को दो चाहिए और जो चार हो जाए तो बल्ले बल्ले, दो से भी बल्ले बल्ले और चार में तो और भी जबरदस्त है। तो दोस्तों आपको कामयाबी नहीं मिली, कहीं पे आपको स्ट्रगल भी होता है तो आप फाइट करते हो, क्योंकि आपको दिखाई दे रहा है मेरा टारगेट है सामने, गोल ओरिएंटेड होकर काम कर रहे हो आप, तो ये चीजें अपने आप ही आपके अंदर डेवलप होती हैं। एक जबरदस्त एटीट्यूड, मैंने कहा ना एटीट्यूड अप्रोच आपकी टोटल बदल जाती है दोस्तों। और लास्ट नॉट लीस्ट क्या होता है, जब आपके गोल होते हैं, टारगेट होते हैं दोस्तों, तो फर्क क्या पड़ता है इसका देखिएगा। एक छोटा सा उदाहरण देंगे हम आपको कि अगर आपको नदी पार करनी है, सपोज करो अगर आपको नदी पार करनी है तो आप दिमाग लगाइए, अगर नदी पार करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, तो शायद आप मन मन में सोचेंगे अगर कोई नदी है, बड़ी सी नदी है, उसको पार करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें नाव के ऊपर जाना पड़ेगा। अगर छोटी नदी नदी है तो नाव से जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको समुद्र पार करना होगा तो क्या चाहिए? जहाज़ चाहिए, जहाज़। मतलब दिमाग खुद काम करता है। ये हमारे दिमाग की पावर है कि अगर हमारा जो गोल है छोटा होगा तो हमारा दिमाग हमें छोटा आइडिया देगा। लेकिन हमारा जब गोल बड़ा होगा ना तो हमारा दिमाग बड़ा आइडिया देगा। आप सोचिए, छोटा सोच थी, छोटी प्रॉब्लम थी, छोटी सोच थी कि नदी तैरना है तो नाव काफ़ी है। लेकिन जब समुद्र पार करना है तो नाव से काम नहीं चलेगा, अपने को जहाज़ चाहिए। तो सोच बदली कि नहीं? दिमाग ने खुद करंट मारा, दिमाग ने खुद आइडिया लगाया। इसका बोलते हैं the big ideas big dreams big success the magic of big thinking मेरे को तो दो, चार, पाँच, दस, बीस हज़ार रुपये आ जाए, बहुत है। दस, पाँच हज़ार रुपये तो आपको कहीं भी आ जाएँगे, कुछ भी कर लो आप, कुछ भी। जब लोग दस, पाँच, पंद्रह, दस, बीस हज़ार रुपए के लिए सोच के इस इंडस्ट्री में आते हैं और किसी वजह से वो कामयाब नहीं होते हैं दोस्तों, उनके हाथ खड़े हो जाते हैं। वो पता क्या बोलते हैं? यार दस, पंद्रह, बीस हज़ार रुपये तो हम कहीं और भी कमा लेंगे। लेकिन जब उनके दिमाग में होता ना, हमको तो लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख में महीना कमाना है तो उनको पता लग जाता है, ये पाँच दस लाख रुपए और जगह नहीं आने वाले हैं, इसीलिए तियांशी में लगे रहो लगे रहो लगे रहो। तो दोस्तों, ये जो स्प्लिट पैदा होती है, ये जब पैदा होती है, जब आपकी सोच बड़ी होती है the magic of big thinking. तो अगर आपको बड़ी कामयाबी चाहिए, ज़्यादा सक्सेस चाहिए तो जो गोल है, जो टारगेट है, जो ड्रीम्स है, जो रिटर्न में लिखने हैं, वो कुछ ऐसे लिखने हैं जिसको पढ़ने के बाद में एक बार खुद को भी झटका लगे, मैं लिख तो रहा हूँ, लिख तो रहा हूँ मैं, बड़ा टेढ़ा काम है। या फिर आपके दोस्त पढ़े, रिश्तेदार पढ़े, घर वाले पढ़े तो हंसे वो, अरे उनको हँसी आनी चाहिए। अगर उनको हँसी आ रही है, इसका मतलब हमारा ड्रीम जो है बिल्कुल सही जा रहा है। अगर हमें हँसी नहीं आ रही है, इसका मतलब क्या है, हमारे ड्रीम छोटे छोटे हैं। तो दोस्तों इसलिए ध्यान रखना है कि हमें अपने गोल को सेट करना है, डायरी में लिखना है। क्या अभी तक आपने अपने गोल, अपने टारगेट, अपने ड्रीम्स, अपनी ख्वाहिशें पेन और पेपर में लिखा है? और कम से कम बारह ख्वाहिशें लिखी है, बारह, एक दर्जन लिखने को आप बीस लिख दीजिए, पचास लिख दीजिए, सौ लिख दीजिए, नो प्रॉब्लम, लिखना चाहिए। मैं बोलता हूँ इमीडिएट बारह ऐसे सपने लिखिए, बारह ऐसे टारगेट लिखिए जो आपकी जिंदगी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उन बारह टारगेट को आप फुलफिल करना चाहते हैं, एक दर्जन टारगेट लिख सकते हैं आप डायरी में। कितना टाइम लगता है? आप में से कितनों ने अभी तक लिखा है? ईमानदारी से सोचिए आप, क्यों नहीं लिखा? सब बताते हैं, दुनिया भर की ट्रेनिंग हो गई है, क्या अभी तक डायरी में एक दर्जन वो ड्रीम्स, वो सपने आपने कहीं पे लिखे हैं? कहीं पे डिसीजन लिया है कि जिंदगी में ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये चाहिए? अगर ये आ गया तो मजा आ जाएगा। क्या ये आपका माइंडसेट ऐसा है अभी तक? क्यों? अगर आपके बड़े टारगेट, बड़े गोल होंगे दोस्तों, आप नेगेटिव नहीं हो सकते हैं। आपके अंदर पॉजिटिविटी कूट कूट के भरी होगी, आपका एटीट्यूड जबरदस्त होगा, आप सीखने के लिए तैयार होंगे, आप एक्सक्यूज मेकर नहीं होंगे, आप बहाना नहीं मारेंगे। आप बोलेंगे कैसे करना है सर, रात को बारह बजे में, रात को दो बजे में, रात को चार बजे में, तब भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बोलोगे करना है, नहीं तो क्या होगा, शाम को नौ बजे के बाद में अब तो लेट हो गया, है ना? और मतलब कंफर्ट जोन में ज़िंदगी, क्योंकि कोई टारगेट नहीं है, कोई गोल नहीं है। तो दोस्तों इसीलिए आई होप ये पाँच चीज़ें जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो टारगेट सेट करने के बाद में। बट उसके लिए दोस्तों एक छोटा सा काम करना है, जिसको बोलते हैं हम लोग, आपको अपना एनालाइज करना है। ये एनालाइज करना बड़ा ज़रूरी है, इसको बोलते हैं स्वोट, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट। ये चार चीज़ें होती हैं जिसके बारे में ज़्यादा डिटेल नहीं करूँगा, बट मैं आप प्रोग्राम में आए हो, इस ट्रेनिंग का ये क्लोजिंग है, तो मैं ज़रूर देना चाहूँगा कि आपको अपने स्ट्रेंथ के बारे में पता होना चाहिए। आपकी क्या स्ट्रेंथ है, क्या खूबियाँ हैं, क्या क्वालिटीज हैं, लिखना है। कम से कम दस क्वालिटीज को लिखिए डायरी में कि आप अपने बारे में क्या सोचते हो, आपके अंदर कौन सी स्ट्रेंथ है, आपने बारे में सोचें कि आपके अंदर क्या क्या क्वालिटी है जिसके कारण लोग आपकी तारीफ़ करते हैं। आपको लगता है ये मेरी क्वालिटी है, है ना? तो ये जो आपको लगती है उसको लिखिए। हो सकता है आप लोगों को जल्दी आराम से बेच लेते हैं सामान, हो सकता है आप लोगों को कम्युनिकेशन करना अच्छा आता है, बात करनी अच्छी आती है आपको लोगों के साथ में, हो सकता है आप जल्दी लोगों के साथ घुल मिल जाते हो इजीली, आपको लगता है मैं किसी के साथ भी घुल मिल जाती हूँ या जाता हूँ, या आप किसी को जल्दी दोस्त बना लेते हो। आप कुछ ऐसी चीजें आप अपने आप से पूछें कि मेरे अंदर क्या क्या क्वालिटीज हैं और क्या कैपेसिटी है मेरे अंदर, क्या पावर है मेरे पास में, और मेरे अंदर सबसे अलग कौन कौन से गुण हैं और मैं किस क्षेत्र में आगे बढ़ सकता हूं। अगर ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आपने अपने आप से पूछ लिए और अगर आपको कहीं कंफ्यूजन हो रहा है दोस्तों, तो आपको अपने किसी दोस्त से, अपने पेरेंट्स से, किसी से भी आप पूछ सकते हैं कि उनको आपके अंदर कौन सी अच्छी क्वालिटी नजर आती है। तो कम से कम दस क्वालिटीज को आप लिखिए, ये आपकी स्ट्रेंथ है। और दोस्तों जब आपको स्ट्रेंथ का पता लगाता है तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल एक अलग लेवल पे जाता है। और ईश्वर ने हम सबको दे रखी है, किसी को कम किसी को ज्यादा, लेकिन है सबके पास स्ट्रेंथ। नंबर टू, आपको पता होना चाहिए आपकी वीकनेस क्या है, आपकी कमजोरियाँ क्या है, आपके अवगुण क्या है, कमियाँ क्या है। तो दोस्तों जब भी अपनी वीकनेस के बारे में अच्छे से जानना बहुत जरूरी है आपको। वीकनेस में अपनी ऐसी वीकनेस को लिखिए जो आपको लगती है कि ये मेरी रियल में वीकनेस है, जिनको दूर नहीं किया जा सकता है। जैसे आप, जैसे कि मान लो आपको पैसे नहीं है आपके पास में, कमजोर हो आप, गरीब हो, राइट, ऑब्वियसली, या आप बीमार रहते हो, ये आपकी वीकनेस है कि आप बीमार भी हो और आप गरीब भी हो, राइट, फिजिकली भी और आप साथ में फाइनेंशियली भी आप एक ही लिमिटेशन के अंदर हो, ये आपकी वीकनेस हो सकती है। लेकिन कुछ ऐसी वीकनेस भी होती हैं जिसको नहीं लिखने की जरूरत है, क्योंकि अगर आपको लगता है इन वीकनेस को मैं दूर कर सकता हूँ तो उनको लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी वीकनेस है जो आपको बहुत कमजोर करती है, उनके बारे में आपको पता होना चाहिए और फिर आपको लिखना है कि मेरे अंदर कौन कौन सी नेगेटिव बातें हैं। बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है कि वो नेगेटिव सोचते नेगेटिव है, बोलते नेगेटिव हैं, अपलाइन से भी, डाउनलाइन से भी, गेस्ट से भी। उनको पता ही नहीं होता गेस्ट के सामने क्या बातें करनी है, अपलाइन के साथ कैसे बातें करनी है, अपलाइन के साथ बदतमीजी करेंगे, डाउनलाइन के साथ बदतमीजी करेंगे, कस्टमर के साथ बदतमीजी करेंगे। क्यों? क्योंकि सिखाया ही नहीं किसी ने आज तक। गलती से इस बिजनेस में आ गए, फिर वही हो गया तो कुछ नहीं होने वाला। इसलिए आपको पता होना चाहिए कि कौन सी नेगेटिव क्वालिटीज हैं, है ना। तो ये जो ट्रेनिंग हम देते हैं यहाँ पर लगातार, उसके अंदर आप बहुत जबरदस्त तरीके से रिफाइंड हो सकते हो, निकल सकते हो। बट कंडीशन ये की है, बट ट्रेनिंग लेने तो आना पड़ेगा, सुनना तो पड़ेगा, समझना तो पड़ेगा, होगा जब भी चमत्कार, अपने आप कुछ नहीं होने वाला। तो आपको पता होना चाहिए मेरी मेरी कैपेसिटी में, मेरे पास जो जो भी टैलेंट है, जो भी मेरे पास क्वालिटीज है, उनमें किन किन चीज़ों की कमी है। भाई हर आदमी को अपने बारे में पता होता है क्या नेगेटिविटी है, क्या कमियां हैं और क्या क्या कहाँ कहाँ मैं सुधार कर सकता हूँ। ये जो वीकनेस है दोस्तों इस बिजनेस में, जैसे मान के चलते हैं आपका गोल बनाने का कमजोरी है, गोल नहीं बनाया अभी तक, इसका मतलब गोल बनाने की कमजोरी थी, अब इसको ठीक करने की जरूरत है। ये वीकनेस है आपकी कि आपने गोल बनाना था, कुछ लोग गोल बना चुके हैं, इसका मतलब उनके पास स्ट्रेंथ है ये कि वो तो पहले से गोल ओरिएंटेड लोग थे, टारगेट ओरिएंटेड है। कुछ लोगों को कुछ भी टारगेट दे दो अचीव कर लेते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कुछ भी टारगेट दे दो अचीव कर लेते हैं, और कुछ लोगों की आदत ही होती है कुछ भी दे दो, इजी से इजी भी टारगेट दे दो, तब भी कोई ना कोई कमियां निकालेंगे, कोई ना कोई कमियां निकालेंगे, क्योंकि उनकी वीकनेस है, उन्होंने टारगेट बनाया ही नहीं है, वो बहानेबाज हैं, टारगेटबाज नहीं है। इसलिए ध्यान रखना है दोस्तों कि आपको गोल बनाना है, टारगेट बनाना है। फिर आप जैसे आपने लिस्ट बनाई कि नहीं बनाई लोगों की, जिनको आप जानते हो उनको अपनी लिस्ट में डालते हो कि नहीं डालते हो, आप उनको कैसे अप्रोच करना है वो सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो, प्लान कैसे देना है, डेमो कैसे देना है, क्लोजिंग कैसे करनी है, वो सीख रहे हो, कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। ये वीकनेस है। अगर ये सब कर नहीं कर रहे हो, आप अपनी वीकनेस को खत्म नहीं कर रहे हो। इन वीकनेस को दूर करना है, अपने अंदर सुधार लानी है, क्लोजिंग कैसे करनी है, फॉलोअप कैसे करना है, सेमिनार में आना क्यों जरूरी है, मीटिंग में आना क्यों जरूरी है, वेबिनार में आना क्यों जरूरी है, यूट्यूब में वीडियो को देखना क्यों जरूरी है, कितना देखना है, फेसबुक में अपनी पोस्ट डालना क्यों जरूरी है, इंस्टाग्राम में अपनी पोस्ट डालना क्यों जरूरी है, आप अपनी पहचान बना रहे हैं कि नहीं, क्योंकि आज से शुरू करोगे, आज कल करते करते एक दिन आपकी बड़ी पहचान बनेगी, लेकिन अचानक ही सोचोगे आपकी पहचान बन जाए वो कभी नहीं होगा। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए आप अपनी वीकनेस पे काम कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। एंड थर्ड इज अपॉर्चुनिटी, कि जो अपॉर्चुनिटी है उसको भी पहचानना जरूरी है। मतलब मेरे पास में एक्सटर्नल क्या साधन है जो मुझे मेरे लक्ष्य तक पहुंचा सकते हैं। आप पास क्या अपॉर्चुनिटी है? आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, आप हम हमारे जैसे मान लो आठ बजे का प्रोग्राम है, आठ बजे के वेबिनार में खुद भी आना, अपनी टीम को भी लाना, उनको ट्रेनिंग दिलवाना, ये अपॉर्चुनिटी है। यहाँ सीख के समझ के आप आगे की तैयारी कर सकते हैं, फ्यूचर की तैयारी कर सकते हैं, खुद को भी आप ग्रूम कर सकते हैं, अपनी टीम को भी ग्रूम कर सकते हैं। अपॉर्चुनिटी है ये आपकी। अपनी अपलाइन के साथ काम करने का मौका मिल रहा है, उनके साथ लड़ना नहीं है, उनके साथ काम करना है। हम काम करने के लिए आए हैं या लड़ने के लिए नहीं आए हम काम करने के लिए आए हैं, एक दूसरे की कमी निकालने के लिए नहीं आए हैं। हम बिज़नेस करने के लिए आए हैं, हम ग्रो लेने, ग्रोथ लेने के लिए आए हैं। क्या हम ग्रोथ लेने वाले काम कर रहे हैं या ऐसे काम कर रहे हैं जिससे कभी ग्रोथ हो नहीं सकती है? तो हमें पता होना चाहिए दोस्तों। तो ये अपॉर्चुनिटी है आपको, कामयाब लोगों के साथ काम करने का मौका है। आज टियांस इंटरनेशनल के साथ काम करने का अपॉर्चुनिटी है। आपको इंटरनेशनल डायमंड्स नेटवर्क सिस्टम के साथ काम करने का मौका है। आप कैसे इसको इनकैश कर रहे हो? तो दोस्तों, क्या क्या साधन है जो मुझे मेरे लक्ष्य तक पहुँचाने में हेल्प कर सकते हैं? जैसे मेरे आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है, मेरे आसपास क्या क्या रास्ते हैं आगे बढ़ने के लिए जिस पर मैं जा सकता हूँ, यह सवाल अपने आप से पूछना है। माहौल, मैं बोलता हूँ ना, माहौल बनाओ, माहौल बनाओ, कामयाब होने के लिए माहौल बनाना पड़ेगा कि मेरे लिए कौन कौन से अवसर उपलब्ध है इस समय। देखिए चारों तरफ़ मैंने गिना दिया आपको मोटे मोटे कौन कौन सी परिस्थितियाँ मुझे मेरे गोल तक पहुँचने में मदद कर रही हैं, कैसी परिस्थितियाँ हैं। अभी दुबई का टूर आया हुआ, अभी पेंडेंट है, बहुत सारे ऑफ़र आए अपने कंपनी के, मंथली ऑफ़र चल रहा है, चार महीने का ऑफ़र चल रहा है और गाड़ी का ऑफ़र चल रहा है। ये क्या है? परिस्थितियाँ हैं, हमें आगे बढ़ाने के लिए आ गई हैं। और कौन कौन से लोग मेरी सहायता कर सकते हैं, कौन से लोग हैं जो आपसे फ़ोन करते हैं, बातचीत करते हैं, कौन आपको अटेंड करते हैं, क्या आपने पहचाना है? उनकी कदर कीजिए, उनकी इज़्ज़त कीजिए, उनकी कदर कीजिए, क्योंकि अगर आप कदर नहीं करेंगे दोस्तों, कई बार क्या होता है, हम कैजुअल लेते हैं, जो आपके पास होता है उसकी कदर नहीं होती है, जो पास नहीं होता हम उसकी कदर करते हैं। तो कई बार क्या होता है दोस्तों, वो कहते हैं ना कि पत्थर को ढूंढते ढूंढते, पत्थर ढूँढने में इतने बिज़ी हो गए हम कि हम डायमंड को ढूंढना भूल गए। तो ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में कुछ डायमंड्स आते हैं, उन डायमंड को कलेक्ट कीजिए, वो आपको रिसोर्स बन जाएँगे, वो आपके लिए अपॉर्चुनिटी बन जाएँगे। तो तीसरा काम क्या है हमारी ज़िंदगी में कि हमें देखना है हमारे आसपास में क्या अपॉर्चुनिटी है जिसकी वजह से हम ग्रो करेंगे इतिहास बिज़नेस में और लाखों रुपए की इनकम करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपनी टीम के साथ जोड़ेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्थ और वेल्थ को बेटर करेंगे। Last not least that is called threat. SWOT में लास्ट टी था थ्रेट, मतलब क्या क्या खतरे हैं, क्या क्या बताएँ, क्या क्या दिक्कतें हैं, क्या क्या मुसीबतें हैं, क्या क्या रोड़े हैं। जब हम काम करते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि मेरे सामने क्या क्या दिक्कतें हैं जिसकी वजह से मैं इस काम में इतने कामयाबी के साथ आगे बढ़ नहीं पा रहा हूँ। जो मेरा टारगेट है मैं उसको अचीव नहीं कर पा रहा हूँ। क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं, घर में क्या दिक्कत है, बाहर क्या दिक्कत है, आपके पर्सनल क्या दिक्कत है, बहुत सारी चीजें हैं। आपको पता होना चाहिए कौन कौन से चैलेंज ऐसे हैं जिनको हमें ओवरकम करना है, उनको चैलेंज को हमें पार करना है, कौन कौन सी चीजें मुझे आगे रोकने से रोक रही हैं, बाधक बनी पड़ी हैं, राइट। जैसे कौन कौन से लोग ऐसे हैं जो आपके लिए आगे चैलेंज बने पड़े हैं। कई बार क्या होता है, घर वाले चैलेंज बन जाते हैं, कभी कभी दोस्त चैलेंज बन जाते हैं, ऐसा होता है।
और कौन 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 से डर हैं जिससे आप जकड़े हुए हैं? क्या डर लगता है? लोगों ने मना कर दिया तो लोग क्या बोलेंगे? लोग ये बोलते हैं, वो बोलते हैं, मतलब दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। ये क्या है? थ्रेट है। अगर दुनिया का सोचने लग गए जिंदगी में हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों, तो आप याद रखेंगे कि मंजिल होंगी कदमों में, ऐसे सफर का इरादा किया है, ना हारेंगे हौसला उम्र भर, किसी और से नहीं, खुद से वादा किया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज की इस ट्रेनिंग के माध्यम से आप सभी लीडर्स ने अपने आप को बेटर करना है, इम्प्रूव करना है, क्योंकि मैं भी आपको सिखाते सिखाते बहुत सारी चीजें खुद सीखता हूँ, आपको समझाते समझाते मैं बहुत सारी चीजें खुद समझता हूँ, और ये प्रोसेस है। जो भी टीचर बार बार बच्चों को पढ़ाता है वो टीचर उस सब्जेक्ट में खुद भी मास्टर बन जाता है। तो खुद भी सीखना है, अपनी टीम को भी सिखाना है। तो दो तरीके हैं, नोट्स बनाओ, फिर आप जो यहाँ सीखा ना अगले 24 से 48 घंटे में उड़ेल दो, उड़ेल दो, कोई तो मिलेगा उड़ेलने के लिए, उड़ेल दो, एक आदमी में, दो में, चार में, पांच में, दस में उड़ेल दो। बहुत सारी चीजें तो आप उड़ेल नहीं दोगे। वो बोलेंगे इतना सारा माल कहाँ से लाए? बोले बस दो दिन पहले लिया था, आज दे दिया। जल्दी से जल्दी डिलीवरी दो, रोको मत अपने पास में, और जितने दिन रोको के रखोगे उतने दिन बाद भूल जाओगे आप। गरम गरम है, गरम गरम सप्लाई दो, ताजा ताजा खाएंगे, ताजा ताजा मजा आएगा, असर होगा, राइट। आई होप कि आज की ट्रेनिंग को आपने एंजॉय किया होगा, आज की ट्रेनिंग से बहुत कुछ सीखा होगा, और मेरी बेस्ट विशेज हैं और धन्यवाद आपका इस सेशन को स्पेशली अटेंड करने के लिए। Once again wish you all the best, see you at the top of the world, top of Tiens business. Go gold line, we all are diamond. Thank you very much, all the best.